इस वीडियो में बात करेंगे King's Indian Defense के अगेंस्ट में मेरे favourite weapon four pawn attack के बारे में। फोर पॉन अटैक मैंने अपने करियर में King's Indian King's Indian Defence के अगेंस्ट में बहुत गेम्स में यूज़ किया है और ऐसे नहीं कि सिर्फ लोअर रेटेड के अगेंस्ट में but even strong grand masters के अगेंस्ट में भी मैंने खेला है और मुझे काफ़ी सक्सेस मिला है। इस वीडियो में मैं ना ही सिर्फ आपके साथ वेरिएशंस आपको बताऊंगा, आपको समझाऊंगा, बट साथ ही में फोर पॉन अटैक में मेरे जो चार बेस्ट गेम्स है उसमें से तीन ग्रैंड मास्टर्स के अगेंस्ट में, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। फोर पॉन अटैक का सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि आ, उसको हमेशा अंडरएस्टिमेट किया गया है। आप चाहे King's Indian Defense में लिखी हुई कोई भी बुक उठा लीजिए, बट उसमें फोर पॉन अटैक का जो पोटेंशियल है वो हमेशा अंडरएस्टिमेट किया है, उसको उतना कवरेज मिला नहीं है। इसका फ़ायदा क्या होता है कि ब्लैक साइड के जो प्लेयर्स हैं जो King's Indian Defense खेलते हैं वो फोर पॉन अटैक को उतना सीरियसली लेते नहीं है और वो उतना अच्छे से प्रिपेयर्ड नहीं रहते हैं जितना वो मेन लाइंस में रहते हैं। तो इसका फ़ायदा हमें मिलता है क्योंकि अगर उनको ओपनिंग से इक्वल पोजीशन भी मिल जाए तो भी आगे के प्लान्स पता ना होने के कारण वो मिडिल गेम और एंड गेम्स को अच्छे से डील नहीं कर पाते। तो चलिए हम फोर पॉन अटैक्स का कवरेज शुरू करते हैं। फोर पॉन अटैक का जो स्टार्टिंग पोजीशन है वो आता है D four, knight F six, C four, G six, knight C three, bishop G seven, E four, D six और एफ फोर के बाद। एफ फोर के बाद आप देख सकते हो कि वाइट के चार pawns C four, D four, E four और एफ फोर गेम में आ चुके हैं और इसी के वजह से इस ओपनिंग का नाम फोर पॉन अटैक रखा गया है। फोर पॉन अटैक का मेन जो एडवांटेज आप इमीडिएटली देख सकते हो कि जब आप एफ फोर करते हो तो एफ फोर के बाद आपका सेंटर में कंट्रोल ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है और एफ फोर के बाद अगर आप अपना नाइट एफ थ्री पे डेवलप करोगे तो आपको सेंटर में एक्स्ट्रा कंट्रोल मिलेगा। एफ फोर का एक डिसएडवांटेज ये भी हम आ, बोल सकते हैं कि थोड़ा सा अपना जो पोजीशन है किंग साइड का वो अर्ली ऑन एक्सपोज हो जाता है, जिसको ब्लैक यूजुअली काउंटर प्ले के थ्रू एक्सप्लॉइट करने का ट्राई करेगा। सो एफ फोर के बाद ब्लैक करेगा शॉर्ट कासल और हम खेलेंगे नाइट एफ थ्री। तो हमने अपने चारों पॉन्स सेंटर में ला दिए और अपने दोनों नाइट भी डेवलप कर लिए। अभी अपना सिंपल प्लान जो रहेगा वो है बिशप को एक तो ई टू या तो डी थ्री पे डेवलप करे और फिर नेक्स्ट मूव कासल कर ले। अभी ब्लैक को कहीं ना कहीं से सेंटर में कुछ ना कुछ एक्शन लेना ज़रूरी है। अगर ब्लैक इस पोजीशन में कुछ भी एक्शन ना ले और हम अगर बिशप ई टू करके कैसल कर ले तो हमारे पास आप ऑलरेडी देख सकते हो सेंटर में बहुत ज़्यादा स्पेस एडवांटेज है और हम इस स्पेस एडवांटेज को और इंक्रीज़ कर सकते हैं। कैसल करने के बाद हम ई फाइव या तो डी फाइव जैसे मूव्स कर सकते हैं, जिसके बाद ब्लैक का जो पोजीशन है वो बहुत पैसिव हो जाएगा। तो इसीलिए ब्लैक के पास दो मेन पॉन ब्रेक्स इस पोजीशन में है जो उसको कभी ना कभी करने करने पड़ेंगे, करना ज़रूरी है। एक है सी फाइव, सी फाइव जो कि मेन पॉन ब्रेक है ब्लैक के लिए और बहुत सारे किंग्स इंडियन के वेरिएशन में आपको ये देखने को मिलेगा। और दूसरा जो पॉन ब्रेक है वो है ई फाइव। ई फाइव एक तो इमीडिएटली कर सकते हैं या तो नाइट ए सिक्स करके फिर ई फाइव कर सकते हैं।
और और एक थर्ड जो ऑप्शन है ब्लैक के लिए वो है bishop G four. Bishop G four का भी आइडिया यही है कि वो आगे जाके कहीं ना कहीं ई फाइव करे। बिशप जी फोर से वो नाइट को पिन करते हैं और आगे जाके ई फाइव करेंगे तो थोड़ा उन ई फाइव ब्रेक को और ज़्यादा ई फाइव ब्रेक में और ज़्यादा इम्पैक्ट आएगा। तो हम ये तीनों वेरिएशंस आज के वीडियो में कवर करेंगे और जैसे मैंने कहा था मैं आपको आपके साथ मेरे four best games four pawn attack के वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सो नाइट एफ थ्री के बाद सबसे पहले हम Mainline पे चलते हैं जो कि है सी फाइव। सी फाइव के बाद वाइट का जो मेन मूव हमेशा से रहा है वो है डी फाइव। डी फाइव के बाद हम बिशप डी थ्री करके शॉर्ट कैसल करेंगे और ब्लैक का जो मेन आइडिया रहता है वो है ई सिक्स करके ई इंटू डी फाइव और ये जो पॉन स्ट्रक्चर आता है D five E six bishop D three E into D five C into D five, ये पॉन स्ट्रक्चर बेनोनी ओपनिंग से काफ़ी मैच होता है। अगर आपको बेनोनी ओपनिंग पता है तो आप रिकॉग्नाइज करोगे कि ये पॉन स्ट्रक्चर काफ़ी सिमिलर है। सिर्फ एक ही डिफरेंस है कि वाइट का जो पॉन है वो एफ फोर पे आ चुका है और एफ टू पे नहीं है, बट एफ फोर पे आ चुका है। सो ये एक डिफरेंस है, बट काफ़ी सारे प्लान्स मैचिंग होते हैं। बट ये जो वर्जन है ना, ये बेनोनी का फेवरेबल वर्जन है ब्लैक के लिए, क्योंकि एफ फोर मूव से हमारा किंग साइड थोड़ा एक्सपोज हो चुका है, जिसको ब्लैक इजीली एक्सप्लॉइट करने का और काउंटर प्ले क्रिएट करने का ट्राई कर सकता है। तो इसीलिए यूजुअली जब भी ब्लैक सी फाइव खेलता था तो मैंने प्रिपेयर किया था एक साइड लाइन जो कि काफ़ी डेंजरस है और जिसका पोटेंशियल काफ़ी अंडर एस्टिमेटेड है। सो सी फाइव पे हम करेंगे D into C five. D into C five के बाद ब्लैक के पास दो ऑप्शन है। एक तो वो सीधा अपना पॉन रिकैप्चर कर सकता है, या तो Mainline जो है ब्लैक के लिए वो है क्वीन ए फाइव, जो कि एक डायनेमिक ऑप्शन है ब्लैक के लिए। तो हम दोनों मूव्स मूव्स क्विकली देखेंगे। So D into C five के बाद अगर black D into C five मारेगा तो हम इस पोजीशन में एक तो क्वीन इंटू डी एट भी मार सकते हैं, या तो simple bishop D three develop कर सकते हैं। यूजुअली uh, अगर अपने पास स्पेस एडवांटेज है और अपोनेंट के पास स्पेस कम है तो हम ट्राई करेंगे कि हमको पीसेस एक्सचेंज नहीं करना है। तो बिशप डी थ्री उस हिसाब से एक प्रीफरेबल मूव है। बिशप डी थ्री पे यूजुअली ब्लैक करता है नाइट सी सिक्स, हम करेंगे ई फाइव। अगर ब्लैक नाइट जी फोर जाएगा हम करेंगे H three, knight H six जाएगा हम बिशप ई थ्री डेवलप करेंगे। तो हम देख सकते हैं अब हमारे सारे माइनर पीसेस गेम में आ चुके हैं, दोनों बिशप्स, दोनों नाइट्स, और अभी हम next move short castle immediately कर सकते हैं। अगर ब्लैक इधर सी फाइव पॉन को बचाने के लिए बी सिक्स करेगा तो हम एक मूव बिशप ई फोर भी कर सकते हैं। सो ये बिशप का भी पोजीशन इंप्रूव हो गया और ये डायगोनल पे जो बिशप है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग प्रेशर एग्जर्ट कर रहा है। और बिशप ई फोर के बाद लेट से अगर बिशप बी सेवन करे तो हम अभी नेक्स्ट मूव कैसल कर सकते हैं। फिर धीरे से हम क्वीन को यहाँ से हटा के रुक डी वन ला के डी फाइव पे भी हम प्ले क्रिएट कर सकते हैं। और हमारा जो मेन एडवांटेज है वो है पॉन ई फाइव का, जिसकी वजह से हमको स्पेस एक्स्ट्रा मिलता है। और साथ ही में ब्लैक का जो बिशप है जी सेवन पे वो लॉक्ड इन रहता है, काफ़ी ब्लॉक्ड रहता है। और जब तक ब्लैक एफ सिक्स ब्रेक ना करे वो बिशप वहाँ पे बंद रहेगा, जिसकी वजह से हमको एक्स्ट्रा पीस प्ले भी इस पोजीशन में मिलेगा। सो ये पोजीशन वाइट के लिए फेवरेबल है।
सो, इसीलिए D into C five usually black players नहीं मारते, वो खेलते हैं queen A five. Queen A five का आइडिया है कि वो नाइट इंटू ई फोर ये पॉन मारने का थ्रेट दे रहे हैं। तो इसलिए सी इंटू डी सिक्स जैसे मूव्स हमको अवॉइड करने चाहिए, क्योंकि नाइट इंटू ई फोर के बाद सेंटर में बवाल मचेगा जो हमको नहीं चाहिए। हमारा किंग ऑलरेडी ई वन पे बहुत एक्सपोज्ड है और ये हमारे लिए काफ़ी रिस्की साबित हो सकता है। सो इसीलिए हमको knight into E four threat को फेस करना, उसको प्रिवेंट करना काफ़ी ज़रूरी है। सो हम खेलेंगे bishop D three. Bishop D three से हम अपना बिशप भी डेवलप कर रहे हैं और ई फोर पॉन को सपोर्ट भी कर रहे हैं। सो अभी नाइट इंटू ई फोर पे हमारे पास bishop into E four available है। सो इसीलिए अभी ब्लैक के टैक्टिकल ट्रिक्स नहीं चलेंगे। सो ब्लैक खेलता है queen into C five. Queen into C five, तो उसको आ, क्या फ़ायदा मिला? वो क्वीन से सी फाइव का पॉन मारा उसने, ना कि पॉन से। तो उसके लिए फ़ायदा जो ये आ, है वो है कि क्वीन सी फाइव की वजह से हम शॉर्ट कैसल नहीं कर पाएंगे। तो इमीडिएटली हमको शॉर्ट कैसल नहीं करने को मिल रहा है, तो हमको डेवलप करना पड़ेगा और कुछ मूव्स वेस्ट करने पड़ेंगे। तो इसलिए ब्लैक जो है वो पॉन के जगह पे क्वीन से सी फाइव का पॉन रिकैप्चर करता है। अभी हम खेलेंगे क्वीन ई टू। आइडिया काफ़ी सिंपल है, हमको खेलना है बिशप ई थ्री, जिसके बाद हम क्वीन को यहाँ से किक करेंगे और नेक्स्ट मूव फिर हम शॉर्ट कैसल कर सकते हैं। क्वीन ई टू के बाद ब्लैक यूजुअली जाता है नाइट सी सिक्स, हम जाएंगे बिशप ई थ्री। ब्लैक खेलेगा क्वीन ए फाइव और हम खेलेंगे रुक सी वन। रुक सी वन के जगह पे आप शॉर्ट कैसल से भी स्टार्ट कर सकते हो, बट यूजुअली क्या होता है कि शॉर्ट कैसल में ब्लैक के पास एक एक्स्ट्रा ऑप्शन आता है, वो है नाइट जी फोर, जिसके बाद वो बिशप को अटैक करेगा। अगर हम बिशप पीछे जाएंगे तो वो नाइट डी फोर जाएगा और उसको थोड़ा प्ले, थोड़ा एक्टिविटी मिल सकता है। तो इसीलिए हम वेट करते हैं कि वाइट कि ब्लैक पहले बिशप अपना जी फोर पे डेवलप करे, सो that उसका नाइट जी फोर का ऑप्शन चले जाए, और फिर हम आराम से शॉर्ट कैसल कर सकते हैं। और ये जो ए वन का रुख है ना, वो हमको सी वन पे ही लाना है अल्टीमेटली, क्योंकि सी थ्री के नाइट को एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन चाहिए। सो इसीलिए हम रुक सी वन से स्टार्ट करेंगे। रुक सी वन के बाद अगर अभी नाइट जी फोर जाता है तो हम बिशप जी वन पे ड्रॉप कर सकते हैं पीछे। तो इसीलिए हम एक मूव वेट करते हैं। अगर हमारा किंग जी वन पे होता तो हम बिशप जी वन नहीं खेल पाते, जो, जो कि हमने पिछले वेरिएशन में देखा था। और साथ ही में हम देख सकते हैं कि बिशप इंटू सी थ्री भी वो नहीं मार सकता है, क्योंकि सी थ्री पे ऑलरेडी हमारा प्रोटेक्शन है। सो इसीलिए रुक सी वन के बाद ब्लैक खेलता है बिशप जी फोर। बिशप को तो उसको कहीं ना कहीं डेवलप करना है और जी फोर सबसे एक्टिव स्क्वायर है बिशप के लिए। हम करेंगे शॉर्ट कासल, ब्लैक जाएगा नाइट डी सेवन। ये ब्लैक का मेन प्लान है इस स्ट्रक्चर में। नाइट डी सेवन का आइडिया है कि वो नाइट डी फोर पे लाना चाहते हैं और ये पिन को एक्सप्लॉइट एक्सप्लॉइट करना चाहते हैं, एफ थ्री नाइट जो पिन है हमारा। तो हम पिन से हट जाएंगे, हम खेलेंगे क्वीन एफ टू और साथ ही में हम अपना जो कंट्रोल है डी फोर स्क्वायर पे वो भी इंक्रीज़ करते हैं, सो that black को नाइट डी फोर का चांस ना मिले। क्वीन एफ टू के बाद bishop into F three black usually मारता है। जी इंटू एफ थ्री हमको पॉन से इसलिए मारना है सो that हम अपना कंट्रोल डी फोर पे मेंटेन कर सके और ब्लैक को नाइट डी फोर या बिशप डी फोर का चांस ना मिले।
जी इंटू एफ थ्री के बाद ब्लैक खेलता है knight C five, bishop B one, हम अपने बिशप को बचा लेंगे और ब्लैक यूजुअली जाता है इधर नाइट ए फोर, नाइट को एक्सचेंज करने के लिए। अगर हम नाइट को कहीं हटाते हैं फॉर एग्जांपल डी फाइव, तो हमारा बी टू का पॉन मर जाएगा, तो इसलिए हमको नाइट एक्सचेंज करना कंपलसरी है। So knight into A four, queen into A four. अब ये जो पोजीशन है ना, ये बहुत सारे गेम्स में ऑलरेडी खेल चुके हैं दोनों प्लेयर्स, और ये पोजीशन हमेशा आप अगर इंजन से एनालाइज करोगे तो आपको इक्वल बताएगा, बट प्रैक्टिकली ये पोजीशन ब्लैक के लिए खेलना बहुत टफ है। ये पोजीशन मैंने काफ़ी गेम्स में खेले हैं ऑनलाइन और इवन प्रैक्टिकल गेम्स में, और दो गेम्स जो मैंने ये पोजीशन से जीते हैं वो मैं आपके साथ अभी शेयर करूंगा। और दोनों ही अपोनेंट्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग थे। एक जो फर्स्ट गेम है वो है SL Narayanan के अगेंस्ट में, जो कि अभी एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग ग्रैंड मास्टर है, उनकी अराउंड 2680 रेटिंग है और वो अभी ओलंपियाड में इंडिया के इंडियन ओलंपियाड टीम में भी है। और सेकंड गेम जो मैंने खेला था इस पोजीशन से वो था Dinesh Kumar Sharma जी के साथ, जो कि इंटरनेशनल मास्टर है। सो अभी हम चलते हैं और फर्स्ट गेम जो कि SL Narayanan के साथ वो गेम देखते हैं, जिसमें इस पोजीशन में मैंने खेला रुक एफ डी वन। अभी इस पोजीशन में मेन आइडिया क्या है वाइट का, वो है किंग साइड पे अटैक करना है हमको। एक आइडिया हम कर सकते हैं जो कि मेन आइडिया है वो है किंग एच वन। किंग को पहले जी फाइल से हटा लिया और जी फाइल वेकेट कर दिया हमारे रुक्स के लिए, और किंग एच वन के बाद हम करेंगे एफ फाइव, फिर हम करेंगे एफ फोर, और हम पॉन से ब्लैक का जो किंग साइड है वो हम ब्रेक करने का ट्राई करेंगे। ब्लैक का जो किंग का फोर्ट्रेस है वो एफ फाइव एफ फोर करके फिर एफ इंटू जी सिक्स मार के हम जितना हो सकता है उतना ब्रेक करने का ट्राई करेंगे और हमारे पीसेस के लिए हम लाइंस ओपन करेंगे। हम देख सकते हैं कि बिशप बी वन पे फ़िलहाल ब्लॉक्ड है, तो अगर हम एफ फाइव एफ फोर करके फिर ई फाइव करें तो हमारा बिशप खुल जाएगा, जिसके बाद हम हमारे पास अटैकिंग चांसेस ऑटोमेटिकली बढ़ जाएंगे। सो क्वीन ए फोर के बाद जो SL Narayanan के गेम था उसमें मैंने खेला था rook F D one. Rook F D one की वैसे खास ज़रूरत नहीं थी, बट मैंने सोचा एक मूव मैं रुक को गेम में ला लूँगा। हम डायरेक्ट किंग एच वन भी खेल सकते हैं, जो कि मैं जो कि मैंने नेक्स्ट गेम में खेला था। रुक एफ डी वन के बाद ब्लैक करता है रुक एफ डी एट, हम खेलेंगे किंग एच वन। मैंने एक्चुअली गेम में खेला किंग एच वन, ब्लैक ने खेला रुक ए सी एट और मैंने खेला एफ फाइव। जैसे मैंने पहले ही कहा था हमको किंग को हटा के एफ फाइव से ब्रेक लेना है। ब्लैक ने खेला बी सिक्स, हमारा सी फाइव ब्रेक रोकने के लिए। मैंने खेला F four just as plan, हमारे प्लान के हिसाब से मैं खेल रहा हूँ। ब्लैक खेलता है king H eight, F into G six, F into G six और रुक जी वन। अभी रुक जी वन का आइडिया ये है कि मुझे कभी ना कभी एफ फाइव करना है, या तो ई वन मैं रुक को एच थ्री पर ट्रांसफ़र करके क्वीन को एच फोर पे ला के एच फाइव से भी थ्रेट्स क्रिएट कर सकता हूँ। ब्लैक खेलता है ई फाइव और मैंने खेला एफ फाइव। एफ फाइव के बाद मुझे जी फाइव ओपन करना है अपने रुक के लिए, और ई फाइव का और एक आइडिया था कि वो मुझे ई फाइव खेलने से प्रिवेंट कर रहा है। ब्लैक ने खेला ई फाइव, मैंने खेला एफ फाइव और ब्लैक खेलता है जी इंटू एफ फाइव। अभी जी इंटू एफ फाइव के बाद वाइट के पास एक बहुत ही अमेजिंग मूव है। आप चाहे तो इस वीडियो को पॉज करके फाइव मिनट्स या इवन थ्री मिनट्स भी सोच सकते हैं और बेस्ट मूव फाइंड करने का ट्राई कर सकते हैं। ठीक है, मैं आप लोगों का भी बेस्ट मूव बताता हूँ और वेल डन अगर आपने बेस्ट मूव फाइंड किया, जो कि है रुक इंटू जी सेवन। हम उसका बिशप एलिमिनेट कर रहे हैं और हम अपना हम अपना रुक सेक्रीफाइस कर रहे हैं। बिशप एलिमिनेट करने के बाद आप देख सकते हो कि ब्लैक का किंग के ब्लैक के किंग के आसपास अभी कोई डिफेंडर नहीं है और हम फ्रीली ब्लैक के किंग को अटैक कर सकते हैं। So king into G seven, rook G one check, king H eight, queen H four, queen भी अटैकिंग पोजीशन में आ चुका है और क्वीन एफ सिक्स एक सिंपल मेटिंग थ्रेट हम अभी दे रहे हैं। ब्लैक ने उसको डिफेंड किया बट बिशप भी आ गया गेम में, अटैक में, बिशप जी फाइव, फिर से हमारा थ्रेट है बिशप एफ सिक्स और ब्लैक के पास अभी इस थ्रेट के अगेंस्ट में कोई डिफेंस नहीं है। ब्लैक ने खेला रुक जी एट, मैंने खेला बिशप एफ सिक्स और इधर गेम फिनिश हो गया। सो, ये एक बहुत ही अच्छा अटैकिंग गेम था जिसके बाद मुझे फोर पॉइंट अटैक में कॉन्फिडेंस और बढ़ गया। अभी हम नेक्स्ट गेम के ओर चलते हैं जो कि फिर से सेम पोजीशन से ही मैंने कंटिन्यू किया। आ, ये गेम था इंटरनेशनल मास्टर दिनेश कुमार शर्मा जी के साथ में। सो क्वीन इंटू ए फोर के बाद लास्ट गेम में आपको याद होगा मैंने खेला था रुक एफ डी वन, जिसको मैंने कहा था ज़रूरत नहीं है, मैं डायरेक्टली अपना प्लान फॉलो कर सकता हूँ। सो इस गेम में मैंने वही किया, मैंने डायरेक्टली खेला किंग एच वन, ब्लैक ने खेला रुक एफ सी एट और मैंने खेला एफ फाइव। फिर से हमारा आइडिया वही है कि हमको किंग साइड में अटैक करना है। ब्लैक खेलते हैं क्वीन ए फाइव, मैंने खेला F four, bishop F six, F G six, H G six और अभी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मूव थी, जैसे मैंने पहले ही कहा था हमको ट्राई करना चाहिए कि हमारा बिशप बी वन का खुल जाए सो that हमारा अटैकिंग चांसेस और बढ़े। तो इसलिए मैंने खेला ई फाइव, एक पॉन सेक्रीफाइस दिया। और ई फाइव का और एक आइडिया ये था कि ब्लैक का जो क्वीन है वो ट्राई कर रहा है कि किंग साइड में कहीं से आ जाए और उसका डिफेंसिव पावर बढ़ जाए, बट ई फाइव करने से हम दो चीज़ अचीव कर रहे हैं, एक तो ना ही एक तो हम अपना बिशप भी खोल रहे हैं अटैकिंग चांसेस के लिए, और दूसरा ब्लैक का जो क्वीन है उसको भी हम रोक रहे हैं एच फाइव से आने, आ, किंग साइड में डिफेंस से हम उसको प्रिवेंट कर रहे हैं। सो ई फाइव के बाद D into E five, F five, अभी एफ इंटू जी सिक्स का थ्रेट है। सो वाइट ने खेला ई फोर, फिर से वो चाहते हैं कि उनका क्वीन कहीं से तो डिफेंस में आ जाए, बट ऑलरेडी अभी काफ़ी लेट हो चुका है। F into G six, F into G six, bishop into E four, अभी बिशप इंटू जी सिक्स का थ्रेट है। सो ब्लैक ने खेला किंग एफ सेवन, मैंने खेला रुक जी वन, ब्लैक खेलते हैं rook G eight, G six pawn को डिफेंड करते हुए, और इधर एक सिंपल मूव के बाद बिशप डी फाइव चेक के बाद वाइट का ऑलरेडी विनिंग पोजीशन है। अगर ब्लैक खेलता है इधर ई सिक्स तो हमारे पास है रुक सी एफ वन, जिसके बाद क्वीन इंटू एफ सिक्स बचाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल हो जाएगा और हमारे लिए क्लियर विनिंग अटैक इस पोजीशन में है। सो ब्लैक ने खेला किंग जी सेवन, अभी इधर मैं एक सिंपल एक्सचेंज मार के भी गेम कंटिन्यू कर सकता हूँ, बट इधर एक अच्छी फिनिशिंग मूव है जो कि है rook into G six. Rook sacrifice करके हम ब्लैक के किंग को पूरा एक्सपोज कर सकते हैं और आगे कुछ ही मूव में ब्लैक का मेट हो जाएगा। फॉर एग्जांपल अगर किंग जी सिक्स खेला तो हम रुक जी वन चेक देंगे, किंग एच सेवन गया तो queen F five check, king इधर आया तो क्वीन एच फाइव मेट।
सो ये भी एक काफ़ी अच्छे अटैकिंग गेम था और जिसके बाद आपके प्लान्स ऑलरेडी क्लियर हो गए होंगे कि हमको किंग एच वन करना है, एफ फोर एफ फाइव करके आपको एफ फोर करना है और ट्राई करो कि आप ई फाइव खोल के बिशप ओपन करो और किंग साइड में जितने लाइंस ओपन कर सकते हो उतना ओपन करके हम ब्लैक के किंग के अगेंस्ट में अटैक कर सकते हैं। अभी हम चलते हैं नेक्स्ट लाइन के तरफ, जो कि आता है नाइट ए सिक्स, जो कि आता है सिक्स्थ मूव में। हमने देखा था सी फाइव, तो सिक्स्थ मूव में अब मूव पे अभी हम देखेंगे नाइट ए सिक्स वाली line. So knight A six के बाद ब्लैक का आइडिया है कि वो आगे जाके ई फाइव से ब्रेक लेना चाहता है और अगर वो F into E five D into E five हम डी फाइव करेंगे तो नाइट को सी फाइव पे भी वो प्लेस कर सकता है। सो इसीलिए नाइट को उसने पहले ही ए सिक्स पे डेवलप किया। अभी हम करेंगे bishop D three. Bishop D three के बाद right, so knight A six के बाद हम करेंगे bishop D three. Bishop D three का हमारा आइडिया है कि हमको सिंपल कैसल करना है। ब्लैक करेगा ई फाइव, जो कि उसका आइडिया था नाइट ए सिक्स का। हम करेंगे F into E five, D into E five और पुश करेंगे पॉन सेंटर का डी फाइव पे। अभी डी फाइव के बाद हमारा आइडिया जो है कैसल का वो मेंटेन रहेगा। आप एक चीज़ हमेशा याद रखिए कि जब भी ब्लैक ई फाइव करेगा इस पोजीशन में, कहीं कभी भी, एक तो नाइट ए सिक्स के बाद या तो डायरेक्टली ई फाइव करेगा, तो आपको एफ के पॉन से एक्सचेंज करना है और फिर आपको डी का पॉन पुश करना है डी फाइव पे। So E five, F into E five, D into E five और डी फाइव। डी फाइव के बाद ब्लैक के पास काफ़ी सारे प्लान्स है। फॉर एग्जांपल वो नाइट सी फाइव भी कर सकते हैं। नाइट सी फाइव जब भी करे तो आप बिशप सी टू पे ड्रॉप कर सकते हैं और फिर बी फोर से इसको या तो बिशप ई थ्री से इस नाइट को हटाने का ट्राई कर सकते हैं। आ, मेरा जो एक गेम हुआ था ग्रैंड मास्टर व्लादिस्लाव कोवालो के, कोवालेव के साथ में, जो कि एक बेलारूसियन ग्रैंड मास्टर है, उनके साथ में जो गेम मेरा हुआ था उसमें व्लादिस्लाव ने खेला था knight E eight. Knight E eight का आइडिया सिंपल है कि उनको एफ फाइव करना है और नाइट को डी सिक्स पे आगे जाके लेके जा सकते हैं और एफ फाइव करके वो किंग साइड में प्ले क्रिएट करने का ट्राई करना ट्राई कर सकते हैं। सो, मैंने खेला कैसल, ब्लैक ने खेला सी फाइव। सी फाइव एक कॉमन आइडिया है इस पोजीशन में। सी फाइव करने से क्या होता है कि आगे जाके जो मेरा प्लान यूजुअली रहता है बिशप ई थ्री करके सी फाइव करने का, वो उन्होंने स्टॉप कर दिया। और जब भी वो नाइट डी सिक्स पे लाएंगे तो नाइट उनका डी सिक्स पे काफ़ी स्टेबल प्लेस्ड रहेगा, क्योंकि जब मैं सी फाइव नहीं खेल पाऊंगा तो इस नाइट को डी सिक्स से हटाना मेरे लिए इम्पॉसिबल है। सो ये एक टिपिकल प्लान है ब्लैक के साइड से। सी फाइव के बाद आ, मैंने खेला bishop G five, attacking black's queen, F six और bishop H four. Bishop H four पे रखने का एक सिंपल आइडिया ये है कि उनको आगे जाके एफ फाइव खेलने में बहुत तकलीफ होगा, क्योंकि ये पॉन जो है वो पिन रहेगा। सो ब्लैक को एक मूव वेस्ट करना पड़ेगा क्वीन को हटाने में और उसके बाद ही वो एफ फाइव कर सकते हैं। दूसरा और एक आ, हमेशा थ्रेट जो रहेगा वो है नाइट ई फाइव, तो इसके लिए भी उनको केयरफुल रहना ज़रूरी है।
ब्लैक ने खेला नाइट डी सिक्स। अभी इमीडिएटली मैं नाइट ई फाइव नहीं मार सकता हूँ क्योंकि जी फाइव आके वो मेरे बिशप पर अटैक करेंगे और एफ इंटू ई फाइव का भी थ्रेट रहेगा। सो नाइट डी सिक्स पे मैंने खेला ए थ्री। ये एक टिपिकल प्लान है वाइट के लिए, जैसे मैंने पहले कहा था ए थ्री करके आपको कहीं ना कहीं से बी फोर करने का ट्राई करना है और क्वीन साइड में एक्सपांड करना है। ब्लैक ने खेला क्वीन ई सेवन, मैंने खेला rook B one, bishop D seven, king H one. King को एच वन पे एक मूव रख लिया सो that आगे जाके कभी भी इस डायगनल पे कोई थ्रेट्स ना आए। ब्लैक खेलते हैं बी सिक्स, मैंने खेला queen E two, rook C eight, bishop C two. अभी बिशप सी टू का आइडिया था कि मुझे बिशप ए फोर जाना है और हो सके तो ये जो लाइट स्क्वायर बिशप है इसको एक्सचेंज करना है। Light square bishop King's Indian Defense में ब्लैक का सबसे प्रिय बिशप होता है, सबसे फेवरेट माइनर पीस होता है। सो अगर हम वो बिशप को एक्सचेंज करें तो आप देख सकते हो कि ब्लैक के जो स्क्वायर्स है, लाइट स्क्वायर्स, वो काफ़ी वीक हो जाएंगे। सो अगर King's Indian Defense में अगर आपको ब्लैक का लाइट स्क्वायर बिशप एक्सचेंज करने का चांस मिले तो आप ज़रूर से उसको सोच सकते हैं। सो बिशप सी टू के बाद ब्लैक खेले क्वीन ई एट। मेरा जो बिशप ए फोर का आइडिया वो प्रिवेंट कर दिया। मैंने खेला knight D two, F six pawn पे थोड़ा सा प्रेशर इंक्रीज़ किया मैंने। एफ फाइव, फाइनली ब्लैक ने एफ फाइव का ब्रेक लिया, बट ऑलरेडी मेरे पीसेस इतने अच्छे से प्लेस्ड है कि एफ फाइव को ब्रेक, एफ फाइव के ब्रेक को मैं आराम से फेस कर सकता हूँ। E into F five, G into F five और मैंने खेला जी फोर, एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग पॉन ब्रेक, जिसके बाद मेरा जो सी टू का बिशप है वो ओपन हो जाएगा और मैं थ्रेट्स क्रिएट कर सकूँगा। और एक आइडिया इसके पीछे जो है वो है कि अगर F into G four black मारे तो मैं नाइट ई फोर करके ये नाइट को एक्टिवेट कर सकता हूँ ई फोर स्क्वायर के थ्रू। तो इसीलिए गेम में ब्लैक ने सोचा कि थोड़ा काउंटर प्ले क्रिएट करने का ट्राई करे पॉन सेक्रीफाइस देके। सो उन्होंने खेला ई फोर, अपना बिशप भी ओपन उन्होंने कर लिया। मैंने जी एफ, मैंने बिशप जी थ्री खेला, attacking black's knight on D six. Black ने खेला bishop E five, bishop takes, queen takes, G into F five. अभी अगर वो एफ फाइव के पॉन को मारते हैं तो उनका ई फोर का पॉन मर जाएगा, तो उन, उनको नेक्स्ट मूव ई थ्री करना कंपलसरी है। मैंने खेला knight F three, attacking queen, queen E seven, knight G five. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मूव था जिसके बाद वाइट का एडवांटेज कंफर्म हो गया। नाइट जी फाइव का आइडिया ये है कि सबसे पहले तो क्वीन इंटू जी फाइव नहीं मार सकते क्योंकि रुक जी वन के बाद उनका क्वीन मर जाएगा जी फाइव पे। सो नाइट जी फाइव के बाद नाइट इंटू एफ फाइव उन्होंने मारा, बट मुझे चांस मिल गया नाइट ई सिक्स पे प्लेस करने का, जिसके बाद मेरा पोजीशन क्लियरली बेटर है और ये गेम जीतने में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ इस पोजीशन के बाद। सो, uh, ये गेम uh, मैंने इस तरह से जीता। आपको इस वेरिएशन में एक सिंपल प्लान याद रखना है। मैं फिर से आपको ले चलता हूँ क्रिटिकल पोजीशंस पे।
कि एफ इंटू ई फाइव के बाद, सॉरी ई फाइव के बाद जब भी ब्लैक ई फाइव करेगा तो आपको F E five D five मार के डी फाइव करना है। और उसके बाद आपका प्लान सिंपल है, एक आपको धीरे से क्वीन साइड में जो मेजोरिटी है आपका उसको एडवांस करने का ट्राई करना है। और अगर ब्लैक ने सी फाइव खेला तो भी आपको कहीं ना कहीं ए थ्री बी फोर करने का ट्राई करना ज़रूरी है। और आप अपने पीसेस को इस तरह से इस वेरिएशन में प्लेस कीजिए कि जब भी ब्लैक एफ फाइव करेगा तो आप उस ब्रेक के लिए रेडी रहेंगे, जैसे मैंने इस गेम में खेला। और आप जो ब्लैक का किंग साइड एक्सपोज होता, हो जाता है एफ फाइव के बाद, उसको एक्सप्लॉइट करने के लिए आपके पीसेस रेडी होना ज़रूरी है। अभी हम चलते हैं हमारे लास्ट लाइन की ओर, जो कि आपको पता होना ज़रूरी है फोर पॉन अटैक में। सो लास्ट जो लाइन है वो है बिशप जी फोर। तो हमने इस पोजीशन में देखा सी फाइव जो कि Mainline था, फिर हमने देखा knight A six with idea of E five. अभी हम देखेंगे bishop G four. Bishop G four का भी आइडिया वही है। सबसे पहले तो हम बिशप ई टू करेंगे, इस पिन को यहाँ से हटा लेंगे, कैसल प्रिपेयर हम कर रहे हैं नेक्स्ट मूव। ब्लैक खेलेगा नाइट एफ डी सेवन। अभी नाइट एफ डी सेवन का आइडिया वही है कि उनको कहीं ना कहीं ई फाइव का ब्रेक लेना है नेक्स्ट मूव पे। सो नाइट एफ डी सेवन के बाद हम खेलेंगे शॉर्ट कासल। अभी जब भी वो ई फाइव करे तो मैं, जैसे मैंने पहले ही कहा था, आपको एफ इंटू ई फाइव मार के डी फाइव करना है। हमने ये पोजीशन लास्ट वेरिएशन में डिस्कस किया था। और डी फाइव करने के बाद ब्लैक अगर एफ फाइव करने का ट्राई करता है तो ऑलरेडी आपके पीसेस अच्छे से प्लेस्ड है। फॉर एग्जांपल अगर एफ फाइव करेगा तो आप नाइट जी फाइव जा सकते हो और नाइट ई सिक्स पे आने का ट्राई कर सकते हो। सो, uh, मेरा जो गेम हुआ था ग्रैंड मास्टर लक्ष्मण के साथ, जो कि इंडिया में काफ़ी फेमस ग्रैंड मास्टर है, उनको ब्लिट्स मास्टर भी कहा जाता है। सो, उनके साथ जो मेरा गेम हुआ था उसमें uh, लक्ष्मण ने खेला था knight C six D four pawn को अटैक करने के लिए। नाइट सी सिक्स पे मैंने खेला ई फाइव। हम बिशप ई थ्री भी ट्राई कर सकते हैं इस पोजीशन में, बट उसके बाद ब्लैक ई फाइव जाके शायद फिर आगे जाके नाइट डी फोर लाने का ट्राई कर सकता है। सो इसीलिए मैंने सोचा ये जो बिशप है जी सेवन को उसको परमानेंटली ब्लॉक कर दिया जाए, तो मैंने खेला ई फाइव। लक्ष्मण ने खेला bishop into F three, bishop into F three और नाइट ए फाइव। ये थोड़ी सी एक ऑड मूव थी, इसकी ज़रूरत नहीं थी। नाइट ए फाइव के बाद उनका आइडिया ये है कि वो सी फोर पॉइंट पे अटैक कर रहे हैं। अभी और एक उनके पीछे जो नाइट ए फाइव के पीछे जो आइडिया है वो है कि अगर वाइट बी थ्री करके या कोई और मीन से सी फोर पॉइंट को डिफेंड करता है तो ब्लैक के पास एक सी फाइव जैसा बहुत ही अच्छा काउंटर अटैकिंग मूव है। और आप देख सकते हो कि ई फाइव और डी फोर दोनों पॉइंट्स अटैक्ड है और अंडर प्रेशर है, जिसके बाद ब्लैक को एक अच्छा काउंटर प्ले मिल जाएगा। सो, इसको ध्यान में रखते हुए मैंने खेला सी फाइव। ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग मूव है जिसके बाद ब्लैक के पास कोई काउंटर प्ले नहीं रहेगा। सी फाइव का जो मेन आइडिया था ब्लैक का वो स्टॉप हो चुका है। और मेन पॉइंट ये है कि D C five D C five के बाद black knight into C five नहीं मार पाएगा क्योंकि हमारे पास है बी फोर, जिसके बाद हम डबल अटैक क्रिएट कर सकते हैं ब्लैक के दोनों नाइट्स पे।
सो इसके बाद तो हम पीसअप हो जाएंगे और ब्लैक वाइट का विनिंग पोजीशन है। सो डी सी फाइव पे लक्ष्मण को रियलाइज़ हुआ कि अभी जो काउंटर अटैकिंग आइडिया था वो काम नहीं कर रहा है, तो उन्होंने नाइट नाइट वापस ले लिया सी सिक्स पे। बट बिशप ई थ्री के बाद मैंने एक बिशप भी डेवलप कर लिया। आ, मेरा जो नाइट है, आ, मेरा जो पॉन है सी फाइव पे उसको भी सपोर्ट कर दिया। और ऑलरेडी आप देख सकते हो कि ये जो दोनों बिशप्स है ये क्वीन साइड पे बहुत स्ट्रॉन्ग प्रेशर एक्सर्ट कर रहे हैं और ये जो दोनों पॉन्स है सी फाइव और ई फाइव, इसके वजह से ब्लैक के पीसेस पूरे रिस्ट्रिक्ट हो चुके हैं। ई फाइव पॉन के वजह से बिशप रिस्ट्रिक्ट हो गया जी सेवन का, और सी फाइव पॉन के वजह से नाइट जो है डी सेवन का वो बी सिक्स पे नहीं जा सकता है, सी फाइव पे नहीं जा सकता है, तो नाइट भी रिस्ट्रिक्ट हो गया। और कुछ ही मूव्स के बाद आ, मेरा ऑलरेडी विनिंग पोजीशन आ गया। तो हम क्विकली इस गेम को देखते हैं। ई सिक्स खेला लक्ष्मण ने, मैंने खेला बी फोर। अगर पॉन को मारते हैं तो मैं बिशप इंटू बी सेवन मार के सी सिक्स भी कर सकता हूँ, जिसके बाद ब्लैक का क्वीन साइड पूरा प्रेशर में आ जाएगा। ब्लैक ने खेला ए सिक्स, मेरा बी फाइव का आइडिया रोकते हुए आ, मैंने खेला A four with idea of B five again, F six, queen B three, E six का पॉन वीक हुआ तो मैंने इमीडिएटली उस पर अटैक किया। Queen E seven, B five, A B five, A B five, knight A five, queen B four. अभी रुक इंटू ए फाइव का थ्रेट है। F into E five, rook A five, rook A five, queen A five, into F four. So मुझे ऑलरेडी एक पीस मिल चुका है, पर थोड़े से थ्रेट्स है, बट वो उतना प्रॉब्लमेटिक मेरे लिए नहीं था। मैंने बिशप एफ टू खेला और उसके बाद नाइट सी फाइव के बाद लक्ष्मण के पास थ्री पॉन्स है एक पीस के लिए, बट तीनों पॉन्स अनकोऑर्डिनेटेड है। तीनों पॉन्स अगर कनेक्टेड होते तो थोड़े प्रॉब्लम्स वो क्रिएट कर सकते थे, बट तीनों तीनों पॉन्स अनकोऑर्डिनेटेड होने की वजह से ये game after queen A three, B six, knight E four मेरे लिए काफ़ी आराम से विन हो गया। सो, ये जो तीन लाइंस मैंने डिस्कस किए, आई होप ये आप ये जो पूरा एनालिसिस हमने देखा और मैंने जो गेम्स आपके साथ शेयर किए ये आप अच्छे से याद रखोगे। और अगर आप ये एनालिसिस और ये आइडियाज़ अपने गेम में अप्लाई करोगे King's Indian Defense के अगेंस्ट में, तो I am sure कि फोर पॉन अटैक में आपको काफ़ी सक्सेस मिलेगा और आप काफ़ी सारे विन्स स्कोर कर पाओगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए, सो that जब कभी भी मैं कोई इंस्ट्रक्टिव वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन ज़रूर मिल जाए। और मुझे कमेंट्स में भी बताइए कि आपको ये ओपनिंग एनालिसिस या ओपनिंग डिस्कशन कैसा लगा, और अगर आप चाहते हो कि मैं कोई पर्टिकुलर ओपनिंग कवर करूँ तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मैं पूरा ट्राई करूँगा कि मैं आपका आपके जो सजेस्टेड ओपनिंग्स है उस पर कोई अच्छा सा इंस्ट्रक्टिव वीडियो बनाऊँ जिससे आपको फ़ायदा हो सके आपके गेम्स में। Thank you so much for watching the video. See you again in the next video. Bye bye.